Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, आपका स्वागत है हमारी 5 MCQ series के अंदर और आपके साथ आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो जुड़ा है UGC NET Paper 1 People and Environment से। टॉपिक का नाम है Climate Change and Global Warming. तो आइए अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले ब्रीफली आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देता हूं। तो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं UGC NET Commerce Management की या फिर स्टेट असिस्टेंट प्रोफेसर या PGT COMMERCE की, तो Everstudy Classes के पास आपके लिए डिटेल्ड कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज है और प्रैक्टिस के लिए टेस्ट सीरीज और क्वेश्चन बैंक भी अवेलेबल है। डिटेल्स आप चेकआउट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट या फिर हमारी ऐप पे। तो आइए जी शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। सवाल है, which of the following statements is are true about climate change? Climate change is a long-term shift in weather conditions identified by changes in temperature, precipitation, winds and other indicators. There is no such thing as natural climate change. Humans are creating climate change by burning large amounts of fossil fuels. तो my dear friends, ये Climate Change के ऊपर एक बेसिक सवाल है। Climate Change का मतलब तो आप समझ ही सकते हैं कि आपका मौसम जो है, आपकी वेदर जो है वो लॉन्ग टर्म के अंदर बदल रही है। हमारा टेम्परेचर, हमारी बारिश, हमारी हवाएं, हमारी विंड्स, इन सब में हमें चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। और Climate Change के ना दो कारण है। देखो, Climate Change के दो फोर्सेस हैं, एक आपके हैं जी नेचुरल फोर्सेस और एक दूसरे हैं आपके मैन मेड फोर्सेस। तो नेचुरल कारणों के कारण भी आपका Climate Change होता है, जैसे वॉल्केनिक एक्टिविटी है, आपका अर्थ का जो ऑर्बिट है सन के अराउंड, तो नेचुरल कॉजेस भी है Climate Change के। बट हमारे ह्यूमन बींग्स ने Climate Change की जो प्रोसेस है उसे और ज्यादा एक्सेलरेट कर दिया, उसे और ज्यादा बढ़ा दिया है। कैसे? क्योंकि उसने डिफॉरेस्टेशन किया, large amount of fossil fuels burn किए, पेट्रोल डीजल बहुत सारा कंज्यूम किया, तो इस वजह से Climate Change जो है उसका जो इफेक्ट है वो और ज्यादा जो है एक्सट्रीम होता जा रहा है। तो यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट है, there is no such thing as natural climate change, वो गलत हो जाएगा। 1 एंड 3 वाले पॉइंट हमारे सही होंगे और इसीलिए आंसर यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी का बनेगा। आइए जी बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। असर्शन दी है, the greenhouse effect is a natural phenomenon and has been occurring for millions of years on the earth. Reason, without this phenomenon, average global temperatures might have been around minus 17 degree Celsius and at such low temperature life would not be able to exist. तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के ऊपर सवाल है और देखते हैं कि इस सवाल का आप सही आंसर यहां पे दे पाते हैं या फिर नहीं दे पाते।
तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी ने इस सवाल का सही आंसर दिया होगा। देखो जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है एक नेचुरल फेनोमेनन है, हमारी अर्थ पे मिलियंस ऑफ ईयर से हो रहा है। हमारी अर्थ के ऊपर कुछ गैसेस हैं, वाटर वेपर हैं, वो सन की जो हीट है उसे ट्रैप कर लेते हैं और हमारी पृथ्वी को, हमारी अर्थ को गर्म रखते हैं। और अर्थ को इन्होंने गर्म रखा हुआ है, एक नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन किया हुआ है, एवरेज टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस का मेंटेन हुआ है हमारी अर्थ पे। ये ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण ही पॉसिबल हो पाया है। But again my dear friends, यहाँ पे भी आज के जमाने में हमारे जो ह्यूमन बींग्स हैं वो ग्रीन हाउस इफेक्ट को और ज्यादा बढ़ा रहे हैं, वो और ज्यादा हमारी ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन कर रहे हैं, जिससे हमारी पृथ्वी और ज्यादा गर्म होती जा रही है। तो जितनी ज्यादा गर्म होगी उसके इफेक्ट्स हमें फिर झेलने पड़ेंगे। तो नेचुरल फेनोमेनन है, अगर ये नहीं होता तो इसके बिना लाइफ ही अर्थ पे पॉसिबल ना होती। यहाँ पे आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए का। चलिए सवाल नंबर तीन, Which of the following is a greenhouse gas? Nitrogen oxide, nitrogen dioxide, nitrous oxide, all of the above. तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सवाल आपको लग रहा होगा, आंसर मन कर रहा होगा ऑल ऑफ द अबव लगा दें, बट ऐसी गलती जो है आप examination में मत करना। तो my dear friends ध्यान रखिए कि आपके जो ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन है उसके अंदर हमारे पास जो नाइट्रोजन ऑक्साइड है और जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है, they are global cooling gases, not global warming gases. केवल जो आपका नाइट्रस ऑक्साइड है N2O जो है वही एक ग्रीन हाउस गैस है। तो इसीलिए आपका जो आंसर यहाँ पे बनेगा वो बनेगा जी ऑप्शन नंबर सी का। चलिए अगला सवाल है, consider the following list and identify the correct code. List one और लिस्ट टू हमें यहाँ पे दे रखी है और लिस्ट वन में हमें देखने को मिल रहा है carbon dioxide, chlorofluorocarbons, methane, nitrogen oxides और लिस्ट टू में हमें देखने को मिल रहा है फर्टिलाइजर्स, रेफ्रिजरेशन, ग्रोइंग पैडी और डिफॉरेस्टेशन। थोड़ा सा दिमाग लगाएँगे तो आसानी से मेरे अकॉर्डिंग आप यहाँ पे पूरी मैचिंग आप कर सकते हैं। तो my dear friends यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड को तो मैच करेंगे आप डिफॉरेस्टेशन से कि आप पेड़ काट रहे हैं, पेड़ काटते जा रहे हैं और पेड़ हमारे क्या करते हैं जी, कार्बन डाइऑक्साइड को अब्सॉर्ब करते हैं और डिफॉरेस्टेशन अगर करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल आपका बढ़ेगा, Global Warming बढ़ने वाली है। चलिए इसके बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं, ये आपके सीएफसीज हैं। आप सभी जानते हैं कि इसका इस्तेमाल आप रेफ्रिजरेशन में करते हैं, रेफ्रिजरेंट्स में करते हैं। आप जितना ज्यादा एसी चलाते हैं, ये सब चीजें चलाते हैं, फ्रिज चलाते हैं, उसमें आपके ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो कि आपके अल्टीमेटली ओजोन लेयर को भी डिप्लीट कर सकते हैं। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स आपके रेफ्रिजरेंट्स में पाए जाते हैं। और मीथेन जो है उसकी बात करें तो काफी सारे सोर्सेज हैं हमारे मीथेन के। और ग्रोइंग पैडी, पैडी मतलब होता है राइस, तो ग्रोइंग पैडी जो है एक इंपॉर्टेंट रीजन है हमारी मीथेन एमिशंस का।
और इसके अलावा नाइट्रोजन ऑक्साइड्स की बात करें, देखो नाइट्रोजन ऑक्साइड्स की अगर हम बात करें तो हमारे जो फर्टिलाइजर्स होते हैं ना, फर्टिलाइजर्स में हमारे पास आता है एनपीके, नाइट्रोजन फॉस्फोरस पोटेशियम। तो नाइट्रोजन जो है इनमें पाया जाता है और एक्सेसिव यूज अगर हम करें तो कहीं ना कहीं ये नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में कन्वर्ट हो सकता है और ये हमारे लिए हार्मफुल भी हो सकता है। तो इसीलिए हमारी जो मैचिंग यहाँ पे बनेगी वो यहाँ पे हमारी बनने वाली है ऑप्शन नंबर डी के अंदर। तो ऑप्शन नंबर डी जो हमारी है वो करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा। तो बढ़ते हैं जी अगले सवाल की तरफ। सवाल है which of the following is are ozone depleting substances. Ozone layer के बारे में आप सभी जानते हैं ना कि पृथ्वी को सूर्य से आने वाली यूवी किरणों से ओजोन लेयर बचाती है। तो अब ओजोन को डिप्लीट करने वाली सब्सटेंसेस कौन सी हैं? Chlorofluorocarbons, halons, methyl bromide, carbon tetrachloride. तो ऐसे सवाल एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो आपको याद रखना भाई सीएफसीज के अलावा और भी कुछ ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस हो सकती हैं। तो यहाँ पे मेरे प्यारे दोस्तों ये सारी सब्सटेंसेस ही आपकी ओजोन लेयर को डिप्लीट करती हैं। तो ओजोन लेयर, अगर ओजोन लेयर डिप्लीट हो जाएगी तो जो हमारे पास जो है सन की जो यूवी रेज हैं वो अर्थ तक पहुंच जाएंगी, उससे बहुत सारे हेल्थ इफेक्ट्स ह्यूमंस को हो सकते हैं, उनकी आईज में कैटरेक्ट हो सकता है, तो बहुत से इल इफेक्ट्स हमें उसके देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल इसका आंसर जो है वो बनेगा option number D, all are correct. So my dear friends, ये था हमारा डिस्कशन। यहाँ पे आपके लिए होमवर्क का सवाल है, इसका आंसर आपको देना है इस वीडियो पे कमेंट करके, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर्स का। तो प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही। Do like, share and subscribe. Bye, take care, all the best.